जय टेकरी सरकार। हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है आपके चैनल Champion Academy Maths पर। आज की वीडियो अपन पढ़ेंगे प्रश्नावली 10.2 का प्रश्न पढ़ेंगे फोर्थ वाला, जो बोर्ड एग्जाम में काफी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगर आप सभी ने मेरी वीडियो डे एक से लेके डे इक्यावन तक मेरी वीडियो नहीं देखी है तो मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक दे दूंगा। प्लेलिस्ट की लिंक पर क्लिक करते हो वहां से मेरी पूरी वीडियो ओपन हो जाएंगी, वहां से मेरी कंटिन्यू वीडियो को आप देख सकते हो। और आज का टॉपिक करते हैं हम स्टार्ट। अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। आज का टॉपिक करते हैं हम स्टार्ट। अब ध्यान से देखना आपसे क्वेश्चन में क्या बोला है। आपसे बोला है सिद्ध कीजिए, सिद्ध गलत लिखा हुआ है, ऐसा अपन से बोला है सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखा क्या समांतर होती है। तो ये अपने पास प्रमेय है, क्या है प्रमेय। तो सबसे पहले अपन करेंगे कि इस लाइन जो है ना, लाइन को पढ़ के पहले अपन चित्र बनाएंगे, फिर जो भी चित्र बनेगा उसकी हेल्प से प्रमेय को अपन सिद्ध करेंगे। तो पहले पूरी लाइन देखना, अपन लाइन पढ़ के चित्र अपन कैसे बनाएंगे। देखो आपसे बोला सिद्ध कीजिए कि क्या करना, सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के, क्या बोला है, किसी वृत्त के, वृत्त मतलब अपन ने कौन बनाया, गोला बनाया, अपन ने कौन बनाया, गोला बनाया। आगे बोला है किसी व्यास के, व्यास वृत्त के कहां होता है, बीच में होता है, व्यास कहां होता है, वृत्त के बीच में होता है। तो अपन ने व्यास का बना बिल्कुल बीच में बनाया। आगे बोला है सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखा समांतर होती है। तो आप सभी लोग जानते हो स्पर्श रेखाएं का मतलब क्या होता है, वृत्त रेखा क्या होती है, टच होती है। स्पर्श रेखा का मतलब क्या होता है, वृत्त रेखा क्या होती है, टच होती है और समांतर होती है। समांतर मतलब कितनी, दो होती है। समांतर कितनी रेखा होती है, दो होती है। सिरों पर खींचना है, क्या करना है, इनके सिरों पर खींचना है, स्पर्श रेखा समांतर होती है। जिनके सिरों पर खींची है, कौन स्पर्श रेखा है, और ये भी कौन अपन खींच दी, स्पर्श रेखा खींच दी। ये दोनों रेखा आपस में कैसी हो गई, समांतर हो गई। एक बार समझो, किसी वृत्त के अपन एक वृत्त बनाया, व्यास के व्यास बनाया, सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखा समांतर होती है। इनके सिरों पर अपन ने स्पर्श रेखा खींची है, ये दोनों रेखा आपस में कैसी हो गई, समांतर हो गई। समांतर मतलब होता है बराबर होता है। नाम दे दो इनको पी क्यू आर एस नाम दिया, इन साइड को नाम दे दो आप ए और वी, इनको नाम दे दिया ए और वी, और केंद्र का होता है बीच में, उसको अपना नाम दे दिया ओ। नाम आप अपनी मर्जी से कुछ भी दे सकते हो, जैसे नाम मैंने दिया पी क्यू आर एस और मैंने नाम दिया ए वी, केंद्र माना मैंने ओ। अब मर्जी से कुछ भी नाम दे सकते हो। ये कौन बन जाता है, लंब बन जाएगा। कितने का होता है, नब्बे का होता है। यहां भी कौन बन जाएगा, लंब बन जाएगा। कितने का होता है, नब्बे का होता है। लंब मतलब क्या होता है, उल्टा टी होता है। लंब मतलब क्या होता है, उल्टा टी। तो उल्टा टी दिखाता हूं कैसे उल्टा टी दिख रहा है आपको।
जो उल्टा टी दिख रहा होगा आपको, ये कौन बन रहा है अपने पास? लंब बन रहा है। कौन बन रहा है? लंब बन रहा है। अब उस साइड से देखो, उस साइड से आपको दिख रहा होगा उल्टा टी, दिख रहा है उल्टा टी, ये भी कौन बन रहा है आपके लिए? लंब बन रहा है। जो उल्टा टी बनता है उसको कहा जाता है लंब, और लंब कितना का होता है? हमेशा 90 का होता है। अपन ने सबसे पहले करा कि अपन ने सबसे पहले अपन ने चित्र को बनाया। अब चित्र को बनाने के बाद इसको अपन लिखेंगे कि दिया है क्या होता है, सिद्ध क्या करना, उत्पत्ति क्या होती है। अपन ने लाइन को पढ़ के चित्र बनाया है, इसी प्रमेय को अपन को सिद्ध करना है। अब सिद्ध कैसे करना, ध्यान से करना, लाइन कैसे लिखेंगे। हम लाइन लिखते हैं, पहले दिया है, क्या लिखेंगे हम? दिया है, हम लिखा दिया है। देखो अब दिया है अपन क्या करेंगे, जो भी हमने चित्र बनाया है ना, चित्र में लिखेंगे हमने पी क्यू क्या माना, आर एस क्या माना, ओ क्या माना, वो अपन लाइन लिखेंगे। तो लिखेंगे वृत्त का केंद्र ओ है, क्या लिखेंगे हम? वृत्त का केंद्र ओ है, क्योंकि अपना वृत्त का केंद्र जो था, वृत्त का केंद्र क्या माना था मैंने? ओ माना था। वृत्त का केंद्र कौन है? ओ है। वृत्त का केंद्र ओ है। और ए बी एक क्या है? व्यास है। ए बी अपन ने क्या माना था? व्यास माना था। और ए बी एक व्यास है, ए बी और ए बी एक व्यास है, और ए बी एक क्या अपने पास? व्यास है। अब आगे अपन देख रहे हैं, देखो अपन ने दो स्पर्श रेखा खींची थी, पी क्यू नाम की और आर एस नाम की। तो अपन लिखा पी क्यू और आर एस, पी क्यू और आर एस के सिरों पर खींची गई, के सिरों पर, सिरों पर खींची गई, सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखा समान है, स्पर्श रेखाएँ समान हैं, स्पर्श रेखाएँ समान हैं, स्पर्श रेखाएँ समान हैं। तो अपन दिया हमें अपन ने क्या करा, अपन ने लिखा वृत्त का केंद्र ओ है, ए बी एक व्यास है, पी क्यू और आर एस वृत्त, पी क्यू आर एस वृत्त के सिरों पर, ऐसा कर लो वृत्त के कर लो यहां, वृत्त के पी क्यू आर एस वृत्त के सिरों पर, जी अपने पास सिरों, सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएँ आपस में क्या है? समान है। अब आगे लिखेंगे सिद्ध करना, क्या करेंगे अपन? सिद्ध करना। तो हमें क्या सिद्ध करना है, ध्यान से आप देखना, हमें यह सिद्ध करना है स्पर्श रेखा समांतर होती है। क्या सिद्ध करना? तो हमें सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखा समांतर होती है। जो हमने स्पर्श रेखा समांतर करी थी, वो स्पर्श रेखा समांतर क्या करी थी हमने? पी क्यू और आर एस। यही कौन थी? पी क्यू आर एस कौन थी? स्पर्श रेखाएँ थी। स्पर्श रेखा क्यों होती है? वृत्त रेखा क्या हो रही है? टच होती है, और टच हो रही है तो पी क्यू आर एस ये क्या आपस में समांतर है, इसी को स्पर्श रेखा कहा जाता है। और पी क्यू आर एस दोनों आपस में कैसे हैं? समांतर हैं। तो हमने लिखा पी क्यू पी क्यू समांतर आर एस, जो दो डंडे हो रहे हैं इसी को समांतर का चिन्ह कहा जाता है। तो पी क्यू समांतर आर एस हमें सिद्ध करना है। अब लिखेंगे हम उपपत्ति। अब कौन आएगी हमारे पास? उपपत्ति। हम लिखा उपपत्ति, क्या लिखा हमने? उपपत्ति। उपपत्ति हम लिखेंगे स्पर्श बिंदु से होकर, स्पर्श बिंदु से होकर, स्पर्श बिंदु से होकर खींची गई त्रिज्या, समझो लाइन का मतलब क्या है, स्पर्श बिंदु से होकर खींची गई त्रिज्या, खींची गई त्रिज्या वृत्त के वृत्त के स्पर्श स्पर्श रेखा पर लंब होती है। वृत्त के स्पर्श रेखा पर लंब होती है। वृत्त के स्पर्श रेखा पर क्या होती है? लंब होती है। अब देखो इस लाइन का मतलब क्या, ध्यान से आप देखना। मैं लाइन क्या लिखी, स्पर्श बिंदु से होकर खींची गई त्रिज्या। देखो स्पर्श बिंदु से होकर खींची गई त्रिज्या, जो ए और वी है बीच में केंद्र है, तो यहां से यहां तक क्या है? त्रिज्या होती है। यहां से यहां तक क्या है? इसकी त्रिज्या है, और यहां से यहां तक भी इसकी क्या है? त्रिज्या है। बीच में कौन है? केंद्र ओ है। तो ए से लेके ओ तक ए भी त्रिज्या है, ओ से लेके बी ए भी क्या है? त्रिज्या है। तो मैंने वही लिखवाया, क्या लिखवाया मैंने? लाइन आपको ही लिखवाई, स्पर्श बिंदु से होकर, स्पर्श बिंदु का मतलब होता है जो वृत्त से रेखा टच होती है उसको स्पर्श बिंदु नाम दिया जाता है। तो वृत्त से रेखा टच थी, मैंने इसको स्पर्श बिंदु मैंने नाम दिया। तो स्पर्श बिंदु से होकर खींची गई त्रिज्या, स्पर्श बिंदु से होकर खींची गई क्या है? त्रिज्या। आगे बोला वृत्त के स्पर्श रेखा पर लंब होती है। वृत्त के, वृत्त जो है इनके स्पर्श रेखा, ये अपने पास कौन जा रहा है? स्पर्श रेखा। स्पर्श रेखा पर क्या होती है? लंब होती है। लंब क्यों होती है? जी अपने पास कौन दिख रहा है? उल्टा टी। तो ये अपने पास क्या बन रहा है? लंब बन रहा है। यहां से भी कौन होता है? उल्टा टी। ये भी कौन बन रहा है? लंब बन रहा है। तो वृत्त के स्पर्श रेखा पर क्या होती है? लंब होती है। वो इस लाइन का मतलब था। अब ध्यान से अब करना क्या है, अब देखो अपन करेंगे क्या, एक लेंगे लंब और एक लेंगे 90 डिग्री का। अब वो कैसे लेंगे ध्यान से आप देखना। आपको दो 90 डिग्री के चिन्ह दिख रहा होंगे, दो 90 डिग्री दिख रहा होंगे और दो ही आपको लंब दिख रहा होंगे। दो लंब आपको पहले ही दिख रहा होगा कि जो अपने पास ए बी है, ए बी किसके लंब है? पी क्यू के है। उल्टा टी दिखाई दे रहा होगा आपको, तो उल्टा टी के दिख रहा है आपको, ए बी जो है लंब किसके है? पी क्यू के है। फिर बाद में दोबारा अपन क्या कर देंगे, फिर ए बी किसके लंब हो जाएगा? आर एस के हो जाएगा। अभी प्रेजेंट टाइम पर दो लंब है अपने पास, एक लंब ए बी किसके लंब है? पी क्यू के है, वो सा उल्टा टी है। जब उस साइड उल्टा टी बनाएंगे, इस साइड भी उल्टा टी है, अब उस साइड ए बी किसके लंब होगा? आर एस के लंब होगा। तो अपन क्या करेंगे, पहले क्या करेंगे अपन, ए बी लंब है किसके करेंगे? पी क्यू को करेंगे। तो अपन लिखेंगे कि अब कॉमा लगाओगे, ए बी जो था ये लंब का चिन्ह होता है, उल्टा टी मतलब क्या होता है, लंब होता है। ए बी किसके लंब था, पी क्यू के था। ए बी किसके लंब था, पी क्यू के था। तो हमने कौन लिखा, ए बी किसके लंब है, पी क्यू के है। वो 90 समकोण का दिख रहा होगा, तो समकोण कहां बन रहा है आपके पास, ये बन रहा है पी ए बी। समकोण का बन रहा है पी ए बी। जो 90 बन रहा है किससे बन रहा है, ए पर बन रहा है। ए कहां आएगा, बीच में। तो क्या लिखेंगे, पी ए बी कितने का है, 90 का। पी ए बी कितने का है, 90 का। तो हम लिखा कौन, पी ए बी, कौन पी ए बी कितने का है, 90 का है। इसको मान लो अब समीकरण एक। अब और करके इसी प्रकार दूसरी समीकरण बनाओगे आप। अब देखो उस साइड देखना, अब ध्यान से देखना, अब उस साइड लंब कौन दिख रहा होगा, देखो ध्यान से आप देखना सब लोग। अब उस साइड आपको लंब दिख रहा होगा जो ए बी है, ए बी किसके लंब है अब, आर एस के। पहले क्या था, ए बी किसके लंब था, पी क्यू के था, तो अपन ए बी लंब पी क्यू लिखा और पी ए बी हमने 90 का लिखा। अब उस साइड लंब बन रहा है, अब उस साइड लंब का नाम क्या, उल्टा टी बी बन रहा है। उस साइड लंब का नाम क्या है, ये भी किसके लंब है, आर एस के है। ए बी किसके लंब है, आर एस के, उल्टा टी है। तो हम लिख देंगे कि ए बी किसके लंब है अब, आर एस के है। जो ए बी वाला है वो लंब किसके है, आर एस के है। ए बी किसके लंब है, आर एस के है। अब देखो 90 आपको दिख रहा होगा, 90 समकोण दिख रहा होगा आपको, ए बी एस दिख रहा है, 90 किससे बन रहा है, ए बी एस। तो 90 बन रहा है बी पर, बी कहां आएगा, बीच में। तो क्या नाम लोगे आप, A B S. A B S कितने का बन रहा है, 90 का बन रहा है। तो कौन लिखा आपने, ए बी एस कितने का लिखा आपने, 90 का लिखा। ये आपके पास समीकरण कौन सी आ गई, दूसरी आ गई। तो पहली समीकरण दूसरी समीकरण दोनों लिख देंगे हम साथ में। तो लिखोगे आप समीकरण एक बार समीकरण दो से, समीकरण एक व समीकरण दो से, समीकरण एक बा समीकरण दो से। अब समीकरण एक समीकरण दो में क्या है, देखो समीकरण एक जे रही, समीकरण जे रही दो, तो नब्बे नब्बे दोनों आपस में कैसे हैं, बराबर हैं। नब्बे नब्बे दोनों आपस में कैसे हैं, बराबर है। तो हम क्या लिख देंगे, पी ए बी किसके बराबर है, ए बी एस के। पूछो क्यों, क्यों ये भी 90 का है और ये भी 90 का है, तो 90 90 दोनों आपस के बराबर हैं। जो कौन बचे वो कौन लिख दो। तो हमारे पास कौन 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 सा बचा, पी ए बी बचा और ए बी एस बचा। हमारे पास कौन बचा, पी ए बी बराबर किसके बराबर है, ए बी एस के। नब्बे नब्बे दोनों आपस में कैसे थे, बराबर थे। लास्ट में लिख देंगे चूंकि परंतु ए, चूंकि परंतु ए संगत कोणों का, संगत कोणों का एक युग्म बनाते हैं, परंतु संगत कोणों का एक युग्म बनाते हैं, परंतु ये संगत कोणों का एक युग्म बनाते हैं। तो हमने ये लाइन क्यों लिखी, परंतु संगत कोणों का एक युग्म बनाते हैं, इस लाइन का मतलब क्या है? संगत कोण का मतलब ये है जो हमने चित्र बनाया 90 का यहां होता है, 90 का यहां होता है, तो संगत कोण क्या होता है, 90 और 90 जोड़ के 180 का होता है। तो संगत कोण का मतलब होता है ऊपर ही 90 होना चाहिए और नीचे भी 90 होना चाहिए। तो हमने वही लिखा, परंतु ये संगत कोणों का युग्म बनाते हैं, युग्म बनाते, युग्म बनाते हैं, इसका मतलब होता है 90 और 90 जोड़ के 180 का ही आना चाहिए, वो संगत कोण होता है, वहां से हम युग्म बनाते हैं। इतना ही हमें सिद्ध करना था। पर लास्ट में हम लिख देंगे अतः करके हमें क्या सिद्ध करना था, पी क्यू समांतर आर एस के सिद्ध करना था। लिख देंगे अतः पी क्यू किसके समांतर हो गई, आर एस के। तो पी क्यू आर एस के समांतर क्यों हो गई, क्योंकि हमने देखा एक लंब यहां से था, पी ए बी 90 का था, फिर बाद में ए बी लंब आर एस था, ए बी एस 90 का था, तो परंतु संगत कोणों के युग्म बनाते हैं, 90 का ऊपर 90 का नीचे, तो हमारे पास सिद्ध हो गई। तो लास्ट में लिख दिया अतः पी क्यू किसका समांतर है, आर एस के। तो लास्ट में लिख देंगे सिद्ध हुआ, फिर लिख देंगे हमारे पास हम लास्ट में सिद्ध हुआ। तो आज की वीडियो अपन कौन सी वीडियो सीखी, डे 52 अपन ने वीडियो सीखी। नेक्स्ट वीडियो सीखेंगे डे 53 का पार्ट 1। Thank you.